और इसी प्रकार से हमको याद है कि तरह तरह की योजनाए भारत में आते लिए एक बार एक बार हमारे ये बड़े मंत्री जी बैठे हुए हैं इन्होंने पटना में एमू की खेती की अब इनके घर में जब हम पहुँचे तो मानिय मंत्री जी के घर में कम से कम 400 एमू था और एमू के अंडे बेच रहे थे तो पहली बार हमको समझ में आया लेकि उसके पहले कहीं दक्षिन में मैंने सुना था कि ये ऑस्ट्रेलियन जो पक्षी है मंत्री जी आपके आपका उधारन दे रहे हैं वो कोई और ग्यान में पड़े वे मंत्री जी आपके एमू की चर्चा हो रही है भाई एमू की चर्चा हो रही है जो आपके घर में था आपके एमू की चर्चा हो रही है हम इधर बोल रहे हैं हम आपके बारें बोल रहे हैं ये 400 एमू लेके आए थे अब हमको समझ में आ रहा है कि उसमें बिहार सरकार के मंत्री थे तो पहली बार हम अपने जी करके M.O. के नाम पर लोग पैसे का निवोश करा रहे थे मुझे विश्वास नहीं है मंत्री जी ने अपने पैसे से M.O. का वेपार शुरू किया था लेकिन M.O. के नाम पर में इसका पता लगाना बड़ा कठीन है लेकिन मंत्री जी के मुका में वो तो मतलब कृशी मंत्री थे उन्होंने कहा कि M.O. का अंड़ा बेचना है और पूरे भारत वर्ष में पहुचाना उस विशे को नहीं मैं संदर्भित खाली कर रहा हूँ कहीं उसका रिस्ता नाता है और वो मैं अपने घड़ के लिए लाया था ये जान ले है अगर नहीं जाने है तो थोड़ा और ग्यान बर्धन कर ले महुचे मैं मैंने इस परश टूप से का मैंने सिर्व इनको इतना ही का महुचे लिए कि आपके घर में उन 40 और 50 एमू देखने के बाद मेरा एमू के प्रती ग्यान बहा जो देश में महुचे लिए भारत सरकार के मंत्री हैं कम से कम जो बोल रहे हैं इसी पर चर्चा हो रहा है चीट फंड का कि देश में एक बार योजना चली थी जिसमें एमू के नाम पर लोगों ने वसूल लिया था तो मैं संदर बहता रहा है आजा बाई आप सही बोल रहे हैं तो एमू की एक योजना थी इसके बारें बता दिया बाकी दो जो समझ पा हैं समझ गए महानी मंत्री आप से कुछ लिए नहीं नहीं आप से कोई लिए तो उस पर आगे क्रोस करना नहीं चीए मानी लेना चीए चाहे जैसी बीओ